नमस्ते त्यारे विद्यार्टियों आर सुगा एक यूट्यूब चैनल दा शुगर प्लम 770 से कॉर्शन आया है अकॉंटिंग का सर जी थैंक यू फोर मेकिंग वीडियो आपका भी धन्यवाद आपके लिए एक यूच्छन है ओके लिए एक प्यार्ष रेचिंग में जाइए कोप्क ळूस्सक्ण में आपके लिए एक पूस्टिंग है लिए एक बाद काऊ इवाद तैने प्रसट्टिंग कि विज्टिंग एक वियपार मल खेडता है बीचने के लिए क्या यह वबार का खर्चा है हाँ यह वबार का खर्च्य है बट इस खर्चे में दो features हैं यह capital nature का खर्चा भी है revenue nature का खर्चा भी है देखो जितने ही capital nature के खर्चे होते हैं उसको हम asset show करते हैं balance windows में और जितने भी रेवन्यू नेचर के खर्चे होते हैं उसको हम टेडिंग काउंट तथा प्रूप्ट लोस अकाउंट में भेज कर समाप्त कर देते हैं एक जो खरिदा हुआ माल ही ऐसा है जिसमें दोनों क्वालिटीज हैं इसमें जो माल सेल कर देती हैं उसकी कोश्ट हमारा रेवन्यू एक्सपेंस होता है और उसको टेडिंग काउंट में हम शो करते हैं डेविट साइड में बाकि जो माल अभी नहीं बिका वो हमारा केप्टल एक्सपेंडिचर है हम उसे क्रंट एसेट में शो करते हैं अपनी बैलेशीट में तो आपका जितना जितना माल बिखता जाता है वह कोश्ट और प्रोडक्शन बनता जाता है तांके आप उसमें से कितना कुल लाब हुआ वो जान ले मानलो मैं आपको एक सिंपल सी अग्रम गाधात पांच हजाय का माल आपने बेच लिया कितने का बीचा आप 20 जाय का तो दस हजाय में से जो पांच हजाय है वह है हमारी जो हमने किया था कोश्ट कोष्ट प्रोडक्शन तो ये कैसे कैलकिलेट करेंगे हम ट्रेडिंग अकाउंट में डsmites making total purchases काश्ट दस हजाय करे तो तब भी वही दस हजार में से पांच हजा गटाएंगे पांच हजा आपकी कोस्ट और प्रोडक्शन आएगी और विका है बीस हजार का तो आपको ग्रोस प्रोफिट है वह बंदर हजार का है बाकि एक बात और दियानक नहीं है कुछ और expenses, debt expenses है वो भी cost of production का हिस्सा होगे जो माल को खरीदने के उपर खर्चे हुए ऐसे तो है नहीं कि आप का जो माल आपने खरीदा बंबे से रहते हो आप दिल्ली में तो आपने आप ही पहुंच जाएगा तो आपको बंबे से दिल्ली तक का जो फ्रेट है, carriage charges है वो पे करने होंगे तो वो cost of production का सब अनेगे और जो closing stroke है वो हम उसको दिखाएगे balance sheet में balance sheet में एक current asset तांकि वो अगले साल जाए अगले साल बिक जाएगा अगले साल जो 5000 वो बिक जाता है तो जो cost of production होगी वो 5000 होगी अब हम closing stroke नहीं दिखाएगे तो ऐसे circle चलता जाता है तो इस खरचे को आप समझीए तथा अपने transactions को record करने के लिए इसका इस्तमाल कीजिए धन्यवाद तो झाल झाल